दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं इसले टेलीकॉम आपका चैनल दोस्तो इस वीडियो में मेरे स्टूइट आपको बता रहा है कि उसके पास में उसकी सौप में एक मुबाइल आया था माइका जिसमें उसका टच काम नी कर रहा था तो कैसे उस पर चिप लेपल पर काम किया और तो इस वीडियो को पूरा देखके और यहुद्ट है आपको बहुत सारा आलज़ मिल जाए कि कैसे इस पर काम किया जा सकता है चिरहके यह स्टूरेनट थाए यह पिछ ली बैच था, जो डिल्ली साया था, दोस्तो अच्छा लग रहिए कि यह बहुत अच्छा काम कर रहेे हैं, और अपने से दली चणेल भी बनाया है। तो यह जो वीडो है उसी नहीं बनाया हुआ है यह उसने मुझे सेंड किया हुआ है मैंने अपने चनल पर से बफलोड किया है और अगर आपको इसके YouTube चैनल पर जाना है तो उसकी लिंक में आपको अपने इस नीचे डिसकेशन पर दे दूँगा आप वहां पर जाके इसको क्लिक कर सते हैं और उसको सस्क्राइब जरू करें दोस्तों क्योंकि अभी वह बहुत अच्छे वीडियो बनाएगा और आपको उससे बहुत सारा ज्यान मिल जाएगा अचा दोस्तों इसके साथ ही मेरा पंदादारी का नया बैच जो चालू हो रहा है वो सौटवेर का बैच है जिसमें हम सभी तरह के मुवायलों की फ्लैसिंग आपको बताएंगे बिना बॉक्स बॉक्स के साथ सबी तरह के मुवायलों के मोड क्या होते हैं अचा पर आपको पर यहां पर प्रैक्टिकली सिखाते हैं जिसमें हमारे हां इक बड़ा प्रोजेक्टर लगा हुआ है और सारे श्ट्रों को मौका देते हैं यहां पर ऐसा नहीं है दोस्तों आपको कौपी किता बिल्कुत पहन यहां पर कुछ भी लेकर नहीं आना है सारी चीजा पर प्रैक्टिकल ही शु कहाँ जाती हैं यहां पर लिखे हुए आपको नोट मिल जाते हैं जो सी बात जरी बाद जहां पर बीघ्ल शिखे केजा है क्लास Wenyam को सीखना है एक काम तो आप आ सकते हैं और नीचे दिये नंबर पर अपना SMS कर दीजे अपना नाम एटरस और लिग दीजे कि आपको सौर्वेयर बैच को सीखना है 15 ता इसे चालू हो रहा है 14 ता आप जोलपूर आ सकते हैं जो उसकी फीस और डिटेल सब कुछ आपको फॉन दर बता दियाएगी चलिए इस वीडियो को पूरा देखे अगर पसंद आ तो लाइक कीजेगा और और अच्छा पसंद आ है तो जो इस लड़के ने ये वीडियो बनाया है महनत के साथ उसको एप्रिसेट करने के लिए उसके यूट्यूब चैनल पर जाएको उसको स अधर बोड है बैक साइड दिकर इसे प्रॉब्लम ही आ रही है कि इसके अंदर टच नहीं चल रही है तच की प्रॉब्लम आ रही है हम आपको लगा के एक बड़ी दिखाते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है कि इसमें टच की प्रॉब्लम आ रही है टच नहीं चल रही है हमने कि फोल्टर भी चेंज करके देखा उसके बाद भी इसमें टच की प्रॉब्लम आ रही है तो आज मैं आपको दिखाता हूं कि इसको कैसे रिजॉल्व करते हैं अगर आपको बास कोई ऐसा फोन आता है जि अनोने में अगाए इस फोन आनों गया तर देखे रहो इसमें टच नहीं चल रहा हमने टच का पत्ता भी लगा रहा है दिखा दो एक बड़ी टच का पत्ता यह यह एक में यह इसका टच का पत्ता है यह भी लगा हुआ है लेकिन फिर भी टच नहीं चल रही है यह टच नहीं चल रही है ठीक है तो हम आपको बताते हैं कि इसको कैसे सॉल्फ करते हैं आज शट डाउन करते हैं कि यह इसका टच का कनेक्टर है यह आप देख पा रहे होंगे तो यह इसका टच का कनेक्टर है चील से इसमने प्रॉब्लम यह दर द colony और रही थी कि हमने च待 कि इसकी सारी से प्रेशिस्टंस आ रहा है लेकिन इसकी एक फिन पिन ओपन आ यहाथ दिखाता हूं कि हमने फाइंड आओड कर रखा था था मैं आपको बता रहा हो इकरी धिखा रहा हूं कि이가 इसकि यह ग्राउंड है second pin एक मिल्टी मेटर भी रख लेते हैं हम साथ में यह हमने first pin चेक करी है यह ground है second pin यह resistance आ रहा है third pin यह third pin पर देख रहे हैं आप third pin दिखाऊ third pin पर देख रहे हैं यह one आ रहा है one का मतलब open है मतलब इस line का जो track है वो open हो रख है ठीक है तो हमने इसकी continuity लेकर चेक किया तो इसकी continuity यहां पर एक डायोड लगा हुआ था यह आपको मैं जूम करके दिखाता हूं कि एक बड़ी एक थोड़ी कि यह डायोड लगा हो था यहां पर इस डायोड पर आ रही थी लेकिन इस डायोड से भी open ही आ रहा था यह point तो फिर हमने इसको check किया तो इसकी दूसरी continuity हमें इसके back side पर बैक side पर यह आप cpu के बिल्कुल पास यह रिजिश्टर देख रहे हैं यह रिजिश्टर है इस रिजिश्टर पर आ रही थी इसकी continuity इस रिजिश्टर पर इसकी continuity आ रही थी इस रिजिश्टर है हाँ इस रिजिश्टर पर इस रिजिश्टर पर इस रिजिश्टर भी आ रहा है आप चेक पर एक में दिखाता हूं आपको मैं यह चेक करो इस रिजिश्टर पर आप चेक कर रहे हैं तो यह रिजिश्टर भी आ रहा है यहां पर 345 के राउंड ठीक है तो हमने चेक किया इसका track यहां था जिससे कारण इसको active voltage नहीं मिल पाभी थी और touch active नहीं हो पाभी थी ठीक है । touch ख worked Black TV ओने के लिए we'll टेज्ज की जुरत होती है जो ओने मिल पा मैं वने हो पारी थी तो मैं आपको को अभी रिजॉल्व करके दिखाता हूँ कि कैसे रिजॉल्व होता है जंपर कि अब हमें करना क्या है हमें इस रेजिस्टर से एक जंपर उठाकर उस डायोड के पॉइंट पे देना है जो की तीन नंबर की पिन से जुड़ा हुआ है टच की कि यह रेजिस्टर पर हमने जंपर लगा दिया है इसके बैक साइट के पैनल पर जंपर लगा रहे हैं डाइयोड पे डाइयोड जहाँ लगा हूँआ था वो डाइयोड थो घ sudah को हमने काल सकते हैं क्योंकि वह प Fernando Ireland में लगा होता है तो उसको निकाल सकते हैं क्यार कॉछ के हमने ओम ने जंपर लगा लिए देखो लिए ना Philippine देख पारे हो हमने यहां पर इस पॉइंट पर जंपर लगाया है कैपसिटर के ऊपर एक डायोड है तो टिए बैक साइड पे दिखा दो काहा तनी हो टीक हैं। तो अब हम इसको लगा के देखेंगेँ कि यह नहीं चली हम लगा रहे हैं। कि यह हम लगा रहे हैं फोन में। कि भारे alma Lives ये जो प्राप्लम आई ये जाया दर व्र डैमिज के कारण आती है ये फ्मी पाणी में गया हुआ था जैसे तक हम्यप्र आई है सकी अंदर付क्स को फाट था आता है जो अंदर सर्केट ब्रेक हो चुगा था यह ओन हो गया है अब हम टच चला के देखेंगे एक पड़ी यह टच चल रही है हमें इसका पासवर्ड नहीं पता क्योंकि कश्चमर का फोन है तो बाकी हमने चेक कर लिया कि टच हमारी चल पड़ी है अभी मैं आपको दिखाता हूं कि इसका रीजन क्या है कि क्या प्रॉबलम हा रही थी बैक सािट वह नीचे अभी मैं आपकोड़्य कहता हूं कि टच कनेक्टर पर कितनी वॉल्टे श म explained चाहिए एक्टिव वॉल्टे जिसके करन टच एक्टिव होती है यह मल्टिमेटर को वोल्टेज पर सेट करो 20 वोल्ट पर एक प्रोब को हम उसी पिन पर चेक करेंगे जहां पर हमने जंपर लगाया था यह आप चेक करें 1.76 वोल्टेज आ रही है 1.747576 जित्ती वोल्टेज आनी चाहिए 1.8 से लेकर 2.8 तक के बीच में वोल्टेज आनी चाहिए टच कनेक्टर पर जिसे गरन टच एक्टिव होती है यह एक्टिव वोल्टेज होती है अगर यह वोल्टेज नहीं आएगी तो टच अपना वर्क नहीं करेगी और एक्टिव नहीं होगी ठीक है यह देखो हमारा प्रॉब्लम भी रिजॉल्व हो चुकी है मैं आपको दिखा देता हूं बैक सेट दिखा हो पर टच दुबारा चला क्या यही प्रॉब्लम थी कि हमारी टच चल नहीं रही थी तो यह इसी तरह मेरी वीडियो को देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अभीशटर का नेंे बताया। यह lesain होरत है है. इसमें हाणवर की знает है जो student यहाँ पर नहीं आपारी हैं, किसी तुमिंड़े एंस्ट्रूट multi नो भी है तो वो यह नांखतें और लिक कंनी की पूरी ढानकारी रहा है सकते हैं मेरा हार्डवेर का गोल्लिम डूबी आने वाला है और जिसमें मैंने यहां पर मैंने बेसिंग लेबल पे जो चीज बताई है उसी चीज को मैंने एडवांस लेबल पे बताया हुआ है बेसिकली एक ट्रेसिंग करते हैं तो इसके लिए वेट कीजेगा वह आजाएगी बेभी दो या ती में मंद के अंदर तो अगर आपको तो अगर आपको यह वीडू अच्छा लगया और आपको यह बुक खरीदी है तो इस बुक को कहां से गर सता है बुक को खरीदने के मैं यह भी कही न कहीं किसी बड़े इंसिटूर से ही सीख कर रहा है और यहां पर आपको किस तरह का अनुवा हुआ हुआ थोरा सा दू मिट के लिए बताओ कि क्या सिर्फ चार्जिंग जेक निकालना या फिर हम बात करते हैं कि मुबाल को सर्विस करना कि हम उसको जब प्र अब गूगल प्लेस्टोर में जाकर सर्च बार में एस से टेलिकॉम सर्च करें एसे ये टेलीकॉम लिखे हैं और एसे टेलीकॉम लिखने के बाद आपको हमारे मोबाय रेपेरिंग एप्स जिसमें सॉट्वे और हाडवेर और भी काफी एप्स है जिसमें मोबाय रेपेरिंग वीडियो और मोबाय रेपेरिंग टूल्स, मोबाय रेपेरिंग सॉट्वेर और mobile repairing hardware के काफी apps अब को मिल जाएंगे, इन apps को अपने mobile में install करके lab उठाएं. बजल जाएंगे अब के घřिए खliड शाओे, इना भॉक अँड़ से घर मान। आएंगे, अचारे बना है, इन हम ऊपने करे ला सकता क्या दो storedते शीमारेव, गॉका में एक कि अधने रहें旅ों को अपने उन्याएं़िंक अपने अपने डिल दो झूोज। प्यूज। एंभ